नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है ननद को नौकरानी बनाने वाली घमंडी भाभी की खुद के भाई ने अक्ल ठिकाने लगा दी। अगर आप इस कहानी का पहला भाग सुनना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड स्क्रीन और कार्ड तीनों जगह पर दे दूँगी और साथ में कमेंट बॉक्स में पिन भी कर दूँगी, तो आप वहां से भी जाकर सुन सकते हैं। अभी तक आपने पढ़ा और सुना कि सुजाता हमेशा अपनी ननद को अपमानित करती है और उसे मुफ्त की नौकरानी बनाए हुए है, इसलिए वह चाहती है कि उसकी ननद ज्योति की शादी नहीं हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अभय की उम्र ज्योति से सात आठ साल ही ज़्यादा होगी, थोड़ा तो चलता है। विराट के कहने पर सुजाता चुप हो गई थी और आज सभी अभय के घर आए थे। अभय के घर में साजो सामान की बहुत ही कम चीज़ें उपलब्ध थी, जबकि दोनों बाप बेटे ही वकील थे। घर अच्छा बना था, मगर फिर भी मंजू जी के घर जितना बड़ा नहीं था। जब नाश्ते वगैरह का दौर चला तब भी नाश्ते में कम ही चीज़ें मौजूद थी। ये सब सुजाता बारीकी से नोट कर रही थी। अभय इकलौता लड़का था, दो दो कमाने वाले थे, फिर भी घर में वो बात नहीं थी। घर आते ही सुजाता सारी बातें गिनवाने लगी। उसका कहना था कि या तो वकील होकर भी कमाई कम है या वो लोग कंजूस हैं। सुजाता की ये सब बातें सुनकर मंजू जी और विराट भी चुप हो गए। और जब महीने भर बाद भी शंकर जी और रमा जी को मंजू जी की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला तो उन्होंने अभय का रिश्ता कहीं और ढूंढ लिया। हालांकि इस बात से अभय को फर्क पड़ा था क्योंकि उसे ज्योति पसंद थी, मगर किस्मत का खेल समझकर वो भी कुछ नहीं बोला और अपने लिए दूसरी लड़की देखने चला गया। जब ये बात सालू जी ने मंजू जी को बताई तो मंजू जी को भी थोड़ा अफसोस हुआ। सालू जी ने मंजू जी से कहा, अच्छा रिश्ता था, तुमने पता नहीं क्यों जवाब नहीं दिया। क्या करें, सुजाता को पसंद नहीं आया था, अब उसकी भी तो रखनी पड़ेगी ना, वो भी तो बहू है इस घर की, ज्योति की भाभी है। कोई बात नहीं बहन, किस्मत की बात है। मंजू जी ने खुद के दिल को किस्मत के नाम से दिलासा दिया। माँ को परेशान देखकर विराट ने भी समझाया, कोई बात नहीं माँ, हम हमारी ज्योति के लिए और भी अच्छा रिश्ता ढूंढेंगे। माँ आप परेशान न हो, जब शादी होनी होगी हो जाएगी। ज्योति ने भी मंजू जी को समझाया था। अरे महेश तुम, ज्योति ने महेश को अपने घर देखकर हैरत से कहा, अंदर नहीं बुलाओगी? महेश के कहने पर ज्योति ने झेपते हुए कहा, हाँ हाँ आओ ना, आओ महेश। महेश अंदर आ गया। ज्योति ने झट से मंजू जी को आवाज़ दी, माँ माँ देखो कौन आया है। मंजू जी व्हील चेयर पर बैठकर हॉल में आई। माँ ये महेश है, उस दिन मुझे मिले थे ना, जिसके बारे में भैया बात कर रहे थे।
अच्छा अच्छा याद आया, बैठो बेटा। मंजू जी महेश को बैठने का इशारा किया। नमस्ते आंटी, कहकर महेश सोफे पर बैठ गया। दीप्ति जल्दी से पानी का गिलास ले आई। महेश ने पानी पिया। और दीप्ति कैसी हो? महेश ने दीप्ति से पूछा। दीप्ति से उस दिन महेश मिल चुका था। मैं अच्छी हूँ, आप बताइए आप कैसे हो? दीप्ति ने जवाब देकर सवाल किया। मैं भी अच्छा हूँ, आज उसी रोड से फिर निकलना हुआ तो सोचा आप लोगों से मिल लूँ। बहुत अच्छा किया बेटा, आज आया करो, इसे अपना ही घर समझो, मंजू जी ने प्रेम से कहा। आवाज़ सुनकर सुजाता भी अपने कमरे से निकलकर बाहर आ गई। भाभी ये महेश है, उस दिन भैया जिनकी बात कर रहे थे वही, और महेश ये मेरी भाभी हैं। महेश ने नमस्ते किया। भैया बता रहे थे कि आपके भाई उमेश उनके दोस्त हैं, ज्योति ने कहा। अच्छा नाइस, मुझे तो मालूम ही नहीं था। वैसे क्या नाम है तुम्हारे भैया का? विराट, ज्योति ने भैया का नाम बताया। ओ विराट भैया तुम्हारे भैया हैं? अरे वो तो भैया के बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, मैं जाकर कहूँगा उनसे। ज्योति ने चाय बनाई और थोड़े खाने पीने का इंतज़ाम किया महेश के लिए। भाभी ने महेश से ना ही आगे बातचीत की ना बैठी, और ना ही उन्होंने यह किया कि कुछ चाय नाश्ते का इंतज़ाम ही कर देती। वह वापस अपने कमरे में चली गई थी। थोड़ी देर बाद महेश भी चला गया। भाभी तैयार होकर बाहर निकली। मंजू जी ने पूछा, क्या बात है सुजाता, कहीं जा रही हो क्या? मंजू जी का इतना पूछना था कि सुजाता का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। क्यों, मैं कहीं जा भी नहीं सकती क्या? मुझे कहीं भी जाने के लिए किसी की परमिशन की ज़रूरत है? आप लोगों का दिल जहाँ चाहे वहाँ आते जाते हैं, और फिर मैं अगर कहीं जाने के लिए तैयार हो जाऊँ तो पूछ कर जान खा जाते हैं, सुजाता ने बेहद गुस्से में बोला। नहीं भाभी, माँ के कहने का मतलब यह नहीं था, ज्योति ने जैसे ही भाभी को समझाना चाहा। भाभी तेज आवाज़ में ज्योति को कहने लगी, तुम तो चुप ही रहो माँ की चमची, चाय से ज़्यादा हमेशा केतली गर्म हो जाती है, भाभी ने मुंह मचोड़ कर कहा। सुजाता, अब ऐसा भी कुछ नहीं कहा हमने, तुम तो बेवजह बात का बतंगड़ बना डालती हो, मंजू जी ने कहा तो सुजाता जैसे आग बबूला हो गई। हाँ हाँ, मैं बात का बतंगड़ बना डालती हूँ और तुम लोग तो बहुत सती सावित्री हो, मेरा है ही कौन जो मेरी तरफ से बोलेगा। यहाँ तो यह आलम है कि अगर माँ को बोलो तो बेटी आ जाती है बीच में बोलने, और अगर बेटी को कुछ बोलो तो माँ आ जाती है पक्ष लेने। यह कहकर सुजाता जोर जोर से रोने लगी और फिर अपने कमरे में चली गई। विराट के आने का टाइम था, इसलिए ज्योति को चिंता होने लगी थी। विराट भैया आते ही होंगे, इस तरह अगर भाभी को रोता हुआ देखेंगे तो फिर घर में कलह होगी। कुछ देर बाद विराट दनदनाता हुआ मंजू जी के कमरे में आया। माँ, यह सब क्या है? क्यों तुमने सुजाता का चैन चुरा रखा है? मेरी गैर मौजूदगी में तुम और ज्योति दोनों मिलकर सुजाता को परेशान करती रहती हो। नहीं विराट, ऐसा नहीं है, तुम हकीकत नहीं जानते हो। तुम्हें हकीकत जाने बिना हमें कुछ बोलना नहीं चाहिए। पहले कम से कम हमसे पूछना तो चाहिए कि हुआ क्या है। तुम केवल पत्नी की बात सुनकर हमें बोलने आ जाते हो।
माँ, आप तो बिल्कुल चुप ही रहिए, मैं जानता हूँ कि क्या होता है इस घर में मेरी गैर मौजूदगी में, विराट ने कहा और फिर अपने कमरे में चला गया। फिर थोड़ी देर बाद दोनों ही तैयार होकर कहीं जाने के लिए बाहर निकल गए। सुजाता या विराट दोनों में से किसी ने भी माँ या बहन को बताना ज़रूरी नहीं समझा। इस बात से दुखी होकर मंजू जी रोने लगी तो ज्योति और दीप्ति दोनों मंजू जी को समझाने लगी। तभी सालू जी भी आ गई। सालू जी ने जब मंजू जी को रोते हुए देखा तो मंजू जी से बोली, तुम रोती क्यों हो? तुम लोग भी उनकी परवाह करना बंद कर दो। जैसा सलूक वह तुम्हारे साथ कर रहे हैं ऐसा ही सलूक तुम भी उनके साथ करो, तभी अकल ठिकाने आएगी उन लोगों की। सालू जी सब कुछ जानती थी। विराट और सुजाता दोनों के ही व्यवहार का उन्हें मालूम था। क्या करूं सालू, वह मेरा बेटा है, मैं भी उसके साथ ऐसा ही कैसे कर सकती हूँ? वह चाहे जितना भी मेरे साथ कर ले, मैं माँ हूँ, मैं कैसे अपने आप को इस तरह कर सकती हूँ? मंजू जी ने रोते हुए कहा। मैं जानती हूँ मंजू, बेटा चाहे कितना भी अपने साथ कर ले, लेकिन माँ का दिल नहीं होता है कि वो भी उसके साथ कुछ बुरा करे। लेकिन उसे सबक देने के लिए कह रही थी ताकि उसे कुछ सबक मिले कि मैं जब इस तरह का व्यवहार माँ के साथ करता हूँ तो उन्हें कितनी तकलीफ होती होगी। मंजू जी सालू जी की इस बात पर कुछ नहीं बोली, चुपचाप रोती रही। चलो छोड़ो यह सब रोना धोना, तुम्हारे लिए एक खुशखबरी लाई हूँ, सालू जी ने मंजू जी के आंसू पोंछते हुए कहा। तो मंजू जी ने आश्चर्य से कहा, कैसी खुशखबरी? कल मेरी बेटी की सगाई है, आपको और ज्योति को ज़रूर आना है, सालू जी ने बताया। अच्छा, मोना की सगाई है, आ गया क्या कमलेश विदेश से? मंजू जी ने खुश होकर पूछा। तो सालू जी ने कहा, हाँ, पंद्रह दिन पहले ही वह कनाडा से आया है, केवल दो माह की छुट्टी पर आया है, इसलिए मीना जी चाहती हैं कि जल्दी से सगाई कर दें और फिर दो महीने के अंदर ही शादी भी कर दें, क्योंकि कमलेश फिर दो साल बाद ही वापस आ पाएगा। अच्छा, तो क्या मोना की शादी भी जल्दी है? मंजू जी ने पूछा। हाँ मंजू, अब क्या करूं, मीना जी मानने को तैयार ही नहीं है, इसलिए मैंने भी हाँ कर दी है। जल्दी जल्दी सारी तैयारियां पूरी करनी पड़ेगी। क्या शादी के बाद मोना बेटी यहाँ रहेगी या कमलेश के साथ कनाडा जाएगी? मंजू जी ने फिर पूछा। नहीं मंजू, कमलेश का कहना है कि दो साल बाद वो हमेशा के लिए यहीं आ जाएगा। यहाँ आकर वह स्क्रैप का बिजनेस करना चाहता है। वो लोग चाहते हैं कि दो साल कमलेश अकेला ही कनाडा रहकर आ जाए तो अच्छा कमा लेगा। अच्छा है सालू, बेटी यहाँ रहेगी। हाँ वो तो है मंजू, मैं भी यही सोच रही थी। ज्योति ने खाना बनाया और वह तीनों बैठकर भैया और भाभी का इंतज़ार करते रहे कि वह दोनों आ जाएंगे तब साथ में मिलकर खाना खाएंगे। लेकिन वह आए तो सीधा अपने कमरे में चले गए, ना ही उन लोगों ने उनसे कोई बात की और ना ही खाना खाया। दूसरे दिन मंजू जी और ज्योति को सगाई में जाना था, इसलिए दोनों जल्दी ही तैयार होने लगी। ज्योति ने थोड़ा बहुत ही घर का काम निपटाया था, बाकी उसने जाने के चक्कर में छोड़ दिया था।
जब सुजाता ने देखा कि दोनों माँ बेटियाँ तैयार हो रही हैं तो सुजाता ने पूछा कि कहाँ जा रहे हो दोनों? मंजू जी ने कहा कि सालू की बेटी मोना की आज सगाई है, वहीं जा रहे हैं। कब आई थी सालू आंटी सगाई का बोलने के लिए? सुजाता ने तुनक कर पूछा। जब तुम लोग कहीं गए थे तब आए थे, मंजू जी ने जवाब दिया। अच्छा तो उन्होंने क्या मुझे नहीं बोला कि सगाई में मुझे भी आना है? सुजाता ने फिर कड़क कर पूछा। नहीं, उन्होंने सिर्फ मुझे और ज्योति को ही बोला था। सगाई जैसा काम है, बहुत छोटा मोटा ही किया होगा, इसलिए हम दोनों माँ बेटियों को ही बोल दिया होगा। मंजू जी ने बहुत नम्रता से बोला। हाँ हाँ, तुम्हारी ही तो रिश्तेदारी है उनसे, इसीलिए सिर्फ तुम दोनों को ही तो बोला है, हमारी कौन लगती हैं, वह हमसे बात ही कहाँ करती हैं, जब भी आती हैं तब जो हमें बोलेंगी। सुजाता ने बेहद गुस्से में कहा, क्योंकि उसको इस बात का ज़्यादा गुस्सा था कि ये दोनों माँ बेटियाँ तैयार होकर चले जाएंगी और बचा खुचा काम मेरे सुपुर्द आएगा। आवाज़ें सुनकर विराट भी उधर ही आ गया। कहने लगा कि क्या हो गया, क्यों इतनी ज़ोर ज़ोर से बोल रही हो? देखो जी, सालू आंटी की बेटी की सगाई है और उन्होंने मुझे नहीं बुलाया, केवल माँ और ज्योति को बुलाया है और यह दोनों जाने के लिए तैयार भी हो गई हैं। इनको ज़रा भी यह एहसास नहीं है कि जिस घर में हमारी बहू की इज्जत नहीं है, जिस घर में हमारी बहू को नहीं बुलाया गया है, हम भी उस घर में नहीं जाएं। थोड़ा सालू आंटी को एहसास तो होगा कि मैंने गलत किया है। अरे जिस घर में बहू की इज्जत ना हो, बहू का मान सम्मान ना हो, बहू का ना बुलाया जाए, उस घर में तो इन दोनों को पैर भी नहीं रखना चाहिए। अभी सोचो विराट की अगर सालू आंटी ने सिर्फ मुझे बुलाया होता और इन दोनों को नहीं बुलाया होता तो क्या इन दोनों को अच्छा लगता है कि मैं जाऊं और इनको ना बुलाया जाए वहाँ? सुजाता ने कुछ इस तरह विराट के दिमाग को भरा कि विराट उसी की ही जबान बोलने लगा। हाँ माँ, सुजाता ठीक ही कह रही है, थोड़ा सालू आंटी को इस बात का ध्यान रखना था। अगर सुजाता को बुला लेती तो उनके घर में कौन सा खाना कम पड़ जाता। विराट ने कहा। तो मंजू जी ने बड़ी नर्म आवाज़ में जवाब दिया, विराट कोई शादी तो है नहीं जो घर में सबको बुलाया जाए, छोटी मोटी सगाई की पार्टी होगी, उन्होंने इसीलिए हम दोनों को ही बोल दिया है। नहीं माँ, लेकिन जो गलत है वह गलत है, सगाई भी होगी तो कम से कम एक इंसान को बुलाने से क्या फ़र्क पड़ जाता है, आप दोनों भी वहाँ नहीं जाएंगे। विराट ने ऐसे कहा जैसे हुक्म सुनाया हो। बेटा, लेकिन सालू आंटी को बुरा लगेगा अगर हम दोनों नहीं गए तो, मंजू जी ने कहा। उनके बुरा लगने की फ़िक्र है आपको, और जो घर में आपकी बहू बैठी है जिसके साथ सारी ज़िंदगी बिताना है वह बुरा मान रही है तो इस बात की आपको फ़िक्र नहीं है, विराट ने गुस्से में कहा।
बात को आगे बढ़ते हुए देखकर ज्योति ही बीच में आ गई और फिर से अपनी माँ को समझाने लगी कि माँ, कोई बात नहीं, हम लोग नहीं जाते हैं। सालू आंटी जब कभी भी आपसे मिले तो उनसे इस बात का ज़िक्र ज़रूर करना कि आपने भाभी को क्यों नहीं बुलाया। मंजू जी ने बेबसी से अपनी बेटी की तरफ़ देखा और फिर चुप हो गई। उन्हें पता था कि बात को आगे ना बढ़ाने के लिए ज्योति ऐसा कह रही है। विराट तो ऑफ़िस चला गया, लेकिन मंजू जी और ज्योति जी चुपचाप सी हो गई थी। मंजू जी को इस बात की फ़िक्र थी कि सालू आंटी को बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा अगर हम लोग नहीं गए तो। और अगर मैं उनसे कहूँगी कि आपने सुजाता को क्यों नहीं बोला कि आना, तो वह क्या सोचेंगी कि मेरे जैसी सगाई की हैसियत थी मैंने की और जिसको बुलाना था बुलाया। अब देखो यह कैसी बातें हैं। हर इंसान अपनी हैसियत के हिसाब से हर काम करता है और अपनी मर्ज़ी से ही जिसको बुलाना चाहता है वह बुलाता है। इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है कि हम यह सोचे कि हमें नहीं बुलाया या हमें नहीं बोला आने का। अगर अभी मैं तेरी सगाई करती तो क्या मैं उनके सारे घर को बुलाती? सगाई जैसे छोटे मोटे काम में तो इंसान कम लोगों को ही बुलाता है। हाँ, अगर शादी होती तो सुजाता यह सब कहती तो मैं ज़रूर इस बात पर गौर करती। कोई बात नहीं माँ, आप टेंशन मत करो। जब कभी भी आंटी आपसे मिले तो आप उनसे सारी बात कह देना। आंटी समझदार हैं, हम लोगों की हर बात समझती हैं, वह इस बात को भी ज़रूर समझेगी। ज्योति ने माँ को दिलासा दिया। मन ही मन सुजाता बहुत खुश थी। उसने इन दोनों माँ बेटी को भी नहीं जाने दिया। डेढ़ बजे तक जब सालू जी ने देखा कि दोनों अभी तक नहीं आई हैं तो उन्होंने अपने छोटे बेटे को भेजा मंजू जी और ज्योति को बुलाने के लिए। रवि जब मंजू जी के घर आया और कहा कि आप दोनों को मम्मी बुला रही हैं, आप दोनों अभी तक क्यों नहीं आई हैं, तब मंजू जी ने बहाना किया कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मुझे लेकर हॉस्पिटल जाना है, इसीलिए ज्योति भी नहीं आ पाएगी। ज्योति मुझे लेकर हॉस्पिटल जाएगी। तुम मम्मी से कहना कि इस बात के लिए मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है कि मैं तुम्हारी बेटी की सगाई में नहीं आ पाई। रवि ने जाकर सालू जी को यह सब बोल दिया, लेकिन सालू जी का दिल मानने को तैयार नहीं था कि मंजू जी की तबीयत खराब हुई है या ज्योति उन्हें हॉस्पिटल लेकर जा रही है। ज़रूर बात कोई और ही है, लेकिन घर में मेहमानों के होने की वजह से और बहुत ज़्यादा काम होने की वजह से वह खुद मंजू जी के पास नहीं आ पाई। दीदी दीदी कहाँ हो? सुजाता का भाई जीत घर में सुजाता को आवाज़ लगाते हुए अंदर आया। सुजाता झट से अपने कमरे से बाहर निकली और भाई को देखकर खुश होते हुए, अरे जीतू, आज इधर कैसे आ गए? बहुत दिनों बाद आए हो, क्या बात है? इतने दिन से तुम्हें बहन की याद नहीं आई? सुजाता ने एक ही सांस में सारे सवाल कर डाले। तो जीतू मुस्कुराते हुए, अरे नहीं दीदी, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस आजकल थोड़ा बिज़ी रहता हूँ। अच्छा, क्या काम लग गया है तेरा? सुजाता ने पूछा। हाँ, एक जगह दुकान पर गाड़ियों का काम किया है।
जीत ने बताया तो सुजाता ने फिर कहा, गाड़ियों का कैसा काम? यही गाड़ियाँ सुधारना है, उन्हें ठीक करना है, कलर वगैरह करना है, ऐसे ही सारा गाड़ियों का काम है। जीत ने कहा तो सुजाता ने कहा, चल वाह, ठीक है, कोई बात नहीं, कुछ तो काम मिला, आगे चलकर कोई और अच्छा काम मिल ही जाएगा। सुजाता का एक ही भाई था, वह भी अभी तक ढंग से कमा नहीं रहा था, क्योंकि उसे कोई काम मिलता ही नहीं था और जो काम उसे मिलता था वह उसे जचता नहीं था। बहुत ज़्यादा रईसी ठाठ थे उसके, इकलौता होने की वजह से। बाप बेचारा कुछ सालों तक बाहर रहकर कमा कर लाया था और माँ भी आंगनबाड़ी संभालती थी, उसी से उन लोगों का गुजर बसर हो रहा था और बहनों की शादी भी बस इसी तरह से कर दी थी। भाभी खुद भी ज़्यादा दहेज लेकर घर में नहीं आई थी। शुरू शुरू में तो भाभी सब लोगों से अच्छे से रहती थी और उन्हें यह भी लगता था कि यह लोग हमसे ज़्यादा बेहतर हैं, मगर बाद में जैसे जैसे विराट भैया भाभी के गिरफ्त में आते गए, भाभी ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। अक्सर हर घर में यही होता है कि जब तक बेटा माँ और बहनों का पक्ष लेता रहता है, पत्नी चुप रहती है, सब सहती है और पति को भड़काने वाला काम भी नहीं कर पाती है। लेकिन जब पति धीरे धीरे पत्नी के कब्जे में होने लगता है, पत्नी की ज़ुबान बोलने लगता है, तो पत्नी को सह मिल जाती है। वह फिर धीरे धीरे अपने पति के दिमाग में अपने ही घर वालों के खिलाफ बातें भरना शुरू कर देती है और पति भी यही करता है कि अपनी पत्नी की हर बात पर आंख बंद करके भरोसा कर लेता है। भाभी ने ज्योति को आवाज़ लगाई, ज्योति ज्योति जीत आया है, थोड़ा नाश्ता बना दो और चाय भी बना देना साथ में। सुजाता ने कहा तो जीत ने फौरन ही कहा, नहीं दीदी, खाने का टाइम है, मैं तो खाना खाऊंगा। अच्छा ज्योति सुनो, खाना लगा दो, जीत खाना खाएगा। ज्योति किचन में आई तो पीछे पीछे सुजाता भी उसके साथ किचन में आई और देखने लगी कि ज्योति ने क्या बनाया है। जब उसने देखा कि ज्योति ने तो दाल बनाई है और साथ में आलू फ्राई किए हैं, तो उसने ज्योति से कहा, फ्रिज में पनीर रखा है, जल्दी से जीत के लिए पनीर बना दो और हाँ, मीठे में भी कुछ बना लेना, जीत को खाना खाने के बाद मीठा खाने की आदत है। ज्योति को हुक्म देकर सुजाता वापस अपने भाई के पास जाकर बैठ गई और बातें करने लगी। ज्योति ने जल्दी जल्दी पनीर की सब्जी बनाई और मीठे में हलवा बना लिया। हलवा मंजू जी को भी बहुत ज़्यादा पसंद था और दीप्ति को भी, इसलिए ज्योति हलवा लेकर पहले मंजू जी और दीप्ति को भी दे आई। फिर उसने जीत के लिए टेबल पर खाना लगाया और भाभी को और जीत को आवाज़ दी, आकर खाना खा लो। दोनों टेबल पर आकर बैठ गए, लेकिन दोनों भाई बहनों में से किसी एक ने भी यह नहीं कहा कि ज्योति तुम भी खा लो या माँ और दीप्ति को बुला लाओ। खाना खाकर उठे और जीत ने जाने की तैयारी कर ली। जीत जाने लगा तो ज्योति ने भी फॉर्मेलिटी निभाते हुए कहा कि आना जीत।
जीत ने बड़े ही घमंड से बोला, मेरी बहन का घर है, दस बार आऊँगा। यह बात ज्योति को, दीप्ति को और मंजू जी को अच्छी नहीं लगी। कैसे उसने जवाब दिया, क्या घर सिर्फ उसकी बहन का ही है? क्या घर में सिर्फ उसकी बहन का ही हक है? लेकिन वो लोग चुप ही रहे, क्योंकि सुजाता के घर वालों को भी कुछ कहने और बोलने का मतलब था घर में लड़ाई झगड़े का होना। शाम हो चुकी थी, सालू जी के घर से सारे मेहमान जा चुके थे। बेटी की सगाई भी अच्छी तरह से हो गई थी। अब उन्हें मंजू जी की फिक्र सता रही थी, आखिर मंजू जी क्यों नहीं आई? इसीलिए वह घर से बोलकर निकली कि मैं मंजू जी की तरफ जा रही हूँ, थोड़ा उनसे मिलकर आती हूँ। आखिर क्या वजह है कि वह मेरी बेटी की सगाई में नहीं आई, जबकि ऐसा कभी नहीं होता था कि वह मेरे किसी काम में ना आए। सालू जी मंजू जी के घर पहुंची तो मंजू जी उन्हें देखकर थोड़ी शर्मिंदा सी हो गई। आओ सालू आओ, कहकर मंजू जी उन्हें अंदर ले गई। जब सुजाता ने देखा कि सालू आंटी आई है तो वह भी उन्हीं के पास जाकर बैठ गई कि आज अच्छी सुनाएगी इन्हें भी। सालू जी ने मंजू जी से पूछा कि तुम सगाई में क्यों नहीं आई? तो मंजू जी ने दिखाने के लिए मुंह बनाते हुए कहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है सालू, मुझे बुखार हो रहा था और सर भी दर्द कर रहा था। इस पर झट से सुजाता ने कहा, सच बात क्यों नहीं करती माँ? मंजू जी ने घबरा कर सुजाता की तरफ देखा और आंखों से उसे चुप रहने का इशारा किया, पर सुजाता तो ठान कर बैठी थी कि आज सालू जी को अच्छे से सुनाएगी। क्या हुआ था तुम ही बता दो, सालू जी ने थोड़ा मुंह बनाते हुए कहा, क्योंकि उन्हें सुजाता की आदत मालूम थी कि बात का बतंगड़ बनाती थी। बात यह थी आंटी कि आपने इन दोनों को सगाई में बुलाया था, लेकिन मुझे नहीं बुलाया था। मैं पूछ सकती हूँ इसका कारण क्या था? आपने मुझे क्यों नहीं बुलाया था? सुजाता ने कहा तो सालू जी कहने लगी, बहू इसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं है, मेरे घर शादी नहीं थी, सगाई थी, जिसमें लिमिटेड लोगों को ही बुलाया था, इसलिए मैंने मंजू और ज्योति को बोल दिया था आने के लिए। तो क्या इस घर में मेरी कोई हैसियत नहीं है जो आपने मुझे बोलना उचित नहीं समझा? सुजाता ने गुस्सा दिखाते हुए कहा, नहीं नहीं बहू, ऐसा नहीं है, तुम तो इस घर की मेन हो, लेकिन थोड़ा सा बात को समझो कि मैंने लिमिटेड लोगों को ही बुलाया था, बस इसलिए। अच्छा तो माँ को छोड़ देती, मुझे और ज्योति को बुला लेती, या ज्योति को छोड़ देती, माँ और मुझे बोल देती, मगर आप ऐसा क्यों करेंगी? आप तो मुझे कुछ समझती ही कहाँ हैं, जब भी आप यहाँ आती हैं तो मुझसे बात तक नहीं करती हैं। बहू चुप हो जाओ, भगवान के वास्ते चुप हो जाओ, बात का इतना बतंगड़ ना बनाओ, मंजू जी ने कहा। हाँ हाँ मैं चुप हो जाऊं क्योंकि मैं गलत हूं और जो गलती करता है वह तो आपकी नज़रों में हमेशा सही होता है, सुजाता ने भड़कते हुए कहा।
तभी ज्योति भाभी के पीछे खड़ी होकर सालू जी के हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, आंटी प्लीज़ अब कभी भी ऐसा मत कीजिएगा, हमारी भाभी जी घर में सब कुछ है, इसलिए कभी भी आपके घर कोई भी प्रोग्राम हो तो चाहे हमें ना बुलाना, लेकिन भाभी को ज़रूर बुलाना। वह पीछे से हाथ जोड़ रही थी और सालू आंटी से माफ़ी मांगते हुए उन्हें इशारा कर रही थी कि प्लीज़ अभी कुछ मत कहें, बात बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। सालू जी भी उसके इशारे को समझ गई थी, वो चुप हो गई और सिर्फ मंजू जी और ज्योति की वजह से नर्म होकर कहने लगी, अच्छा बहू माफ़ कर दो, पहली गलती थी, अब दोबारा ऐसी गलती नहीं होगी, अब सबसे पहले तुम्हें याद रखूंगी। हम्म करते हुए सुजाता उठकर अपने कमरे में चली गई। मंजू यह क्या है, कैसी बहू है तुम्हारी, कितनी जबान चलाती है, जब इसने आज मुझे नहीं छोड़ा तो तुम लोगों के साथ कितनी बदतमीजी करती होगी। सालू जी ने सुजाता के जाने के बाद मंजू जी से कहा, क्या करूं बहन, मेरी तो बहुत मजबूरी है, अगर इसके पिता जिंदा होते तो शायद यह सब नहीं होता, और अगर मैं इस हालात में न होती तो भी शायद यह सब कुछ नहीं होने देती, लेकिन मैं तो पूरी तरीके से मजबूर हूँ, मैं तो खुद बेसहारा हूँ, मुझे तो खुद इनके सहारों की ज़रूरत है, मैं क्या करूँ। यह कहकर मंजू जी रोने लगी। सालू जी कहने लगी, तुम चुप हो जाओ मंजू, रोने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें अपने आप को संभालना होगा। इतनी सी बात में देखो उसने कितना बतंगड़ बना दिया। मंजू जी कहने लगी, विराट के सामने भी उसने इसी तरह बतंगड़ बनाया था बात का, इसलिए सालू मैं आ नहीं पाई और ना ही ज्योति को भेजा। यह तो मुझे एहसास हो ही गया था कि ज़रूर कोई बात है, वरना मेरे घर कुछ काम हो और मंजू ना आए यह तो हो ही नहीं सकता, और इसलिए मैं मेहमानों के जाने के बाद तुमसे मिलने आ गई। आज महेश दोबारा ज्योति के घर आ गया था। ज्योति ने उसे चाय बनाकर पिलाई। मंजू जी भी वहीं बैठी हुई थी, महेश से बातें करती रहीं, लेकिन सुजाता को यह अच्छा नहीं लगा कि महेश आज दोबारा भी घर पर आ गया। विराट के आते ही उसने विराट को भरना शुरू कर दिया कि तुम्हारे गैर मौजूदगी में महेश आता है और घंटों बैठकर बातें करता रहता है। देखो जी, यह सब अच्छा नहीं है, दो दो बहनें हैं, मैं हूँ घर में, माँ जी तो चलो उम्र वाली हैं, वह उनसे बैठकर बात करती हैं, लेकिन फिर भी लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे। लोगों की ज़बान हम नहीं पकड़ सकते, कोई भी कोई इल्ज़ाम लगा सकता है। कुंवारी बहनें हैं घर में, फिर सोचो कि क्या होगा। विराट ने यह सब सुना तो उसने मंजू जी से कहा कि माँ, मैं नहीं रहता हूँ तभी महेश क्यों आता है। माना कि वह मेरे दोस्त का भाई है, लेकिन इस तरह हर बार आना अच्छा नहीं लगता है। जब मैं घर पर नहीं रहूँगा और वो आएगा तो लोग भी क्या कहेंगे। आप तो बड़ी हैं, कम से कम आपको तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए था। आप तो कह सकती हैं उससे कि विराट की मौजूदगी में घर आया करो।
विराट ने मंजू जी से कहा तो मंजू जी हैरत से विराट को देखते हुए कहने लगी, बेटा इसमें क्या हुआ? अगर कोई घर आ गया तो ज़रूरी तो नहीं कि घर आया है तो वह ज्योति की वजह से ही घर आया होगा। नहीं माँ, मुझे नहीं पसंद है कि मैं नहीं रहूँ तब कोई अजनबी मर्द घर में आए और किसी को कुछ बोलने का मौका मिले। विराट पूरी तरह सुजाता की बातों में आया हुआ था। अब की बार वो आए तो साफ साफ बोल देना कि या तो वो यहाँ ना आया करे या फिर विराट की मौजूदगी में ही घर आया करे। मंजू जी चुपचाप बस विराट को देखती ही रह गईं। ज्योति चुपचाप अपने कमरे में बैठी थी। मंजू जी उसके पास आई और पूछा कि क्या हुआ, तुम किसी परेशानी में हो? माँ, मैं सोच रही थी कि महेश आएगा और आप उसे इस तरह कुछ कहेंगी तो उसे कैसा महसूस होगा, क्या सोचेगा वह हमारे बारे में? ज्योति ने कहा तो मंजू जी ने उसके सिर पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा तुम चिंता मत करो, मैं उसे इस तरह समझाऊंगी कि उसे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगेगा। महेश खुद भी बहुत समझदार लड़का था, वो भी जब अगली बार आया तो अपनी भाभी को साथ में लेकर आया और उसने आते ही मंजू जी और ज्योति को कहा कि मैं अकेला आता हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता है और मैं भाभी से आप लोगों की बात करता रहता हूँ, तो भाभी भी कब से आपसे मिलने की ज़िद कर रही थी, इसलिए मैं आज भाभी को भी लेकर आ गया। मंजू जी ने कहा, ये तो तुमने बहुत अच्छा किया बेटा। दरअसल वजह ये थी महेश को भाभी के साथ लाने की कि वह ज्योति को पसंद करता था और जब उसने यह जिक्र भाभी से किया तो भाभी भी कहने लगी कि मुझे भी देवर जी एक बार दिखा दो ज्योति को, फिर उसके बाद मैं माँ जी को मना लूँगी। अभी वह दोनों सिर्फ मिलने के बहाने से ही मंजू जी के घर आए थे। ज्योति भाभी को भी पसंद आ गई थी। वह लोग जल्दी ही रिश्ता लेकर आने वाले थे। महेश की भाभी अलका को तो ज्योति बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी और मंजू जी और दीप्ति की भी वो तारीफ़ करते नहीं थक रही थी। बस उसे सुजाता पसंद नहीं आई थी। सुजाता का व्यवहार उसे अच्छा नहीं लगा था और वह थोड़ी सी देर में ही समझ गई थी कि सुजाता का व्यवहार इन सास नंदों के साथ भी अच्छा नहीं होगा। अलका ने अपनी सास आशा जी से ज्योति की बात की। महेश ने उसे पहले ही समझा दिया था कि यह मत कहना कि महेश की दोस्त है या महेश भी उसे जानता पहचानता है, ज्योति तुम्हारी फ्रेंड वगैरह ही है, माँ को बताना। अलका ने आशा जी से यही कहा कि ज्योति मेरी फ्रेंड है और बहुत ही अच्छी लड़की है, अगर आप चाहें तो एक बार उसे देख लें। आशा जी को कोई ऐतराज़ नहीं था, उन्होंने भी ज्योति को देखने जाने के लिए हाँ कर दी थी। महेश बहुत ही खुश था। अरे सावित्री दीदी आप? मंजू जी सावित्री जी के गले लग गई। सावित्री जी मंजू जी की बड़ी ननद थी। सावित्री जी अपने भैया के मरने के बाद पहली बार ही मंजू जी के घर आई थी। वो विराट की शादी में भी किसी वजह से नहीं आ पाई थी। सावित्री जी ने भी मंजू जी को प्यार से गले लगाते हुए कहा, और मंजू कैसी हो? मैं ठीक हूँ दीदी, आप बताइए आप कैसी हो? मंजू जी ने फिर सावित्री जी से पूछा।
मैं भी ठीक हूँ, सावित्री जी ने कहा। दीदी, आपसे बहुत शिकायत है, आप आपके भैया के जाने के बाद एक बार भी नहीं आई। सावित्री जी थोड़ा कड़े स्वभाव की महिला हैं। क्या सावित्री जी के आने से सुजाता के अंदर कुछ बदलाव आया? क्या ज्योति का रिश्ता तय हो पाया या फिर सुजाता ने फिर कुछ धमाल मचाया? जानने के लिए सुनिए कहानी का तीसरा भाग और भी मज़ेदार। अगर आप इस कहानी का तीसरा भाग सुनना चाहते हैं तो कमेंट में यस और नो ज़रूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं कहानी के अगले भाग में।